नमस्कार मित्रों, Soul Journey-Satyuga में आप सभी का स्वागत है। अभी हम कुछ समय से लाइव नहीं आ पा रहे हैं, जैसे last week Saturday Sunday Friday Saturday हम लाइव नहीं आए थे, तो आपके लिए कुछ कंटेंट सर्व करने थे मुझे, जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको सर्व कर रही हूँ। हम खुद से कनेक्ट होना कैसे सीख सकते हैं, ये सेल्फ कनेक्शन क्या है। अगले वीडियो में हमने देखा कि गिल्ट और गिल्ट के आधार पे हम खुद को ही जज करते हैं और जिससे हम खुद से बहुत ज़्यादा दूर होते चले जाते हैं। ये सेल्फ कनेक्शन क्या है, खुद से कैसे जुड़ना। सेल्फ कनेक्शन को समझने के लिए पहले तो अपनी भावनाओं को, अपने इमोशंस को समझना बहुत ज़रूरी है। आपके लाइफ के हर एक एक्शन किस बेसिस पे आप ले रहे हैं, आप अपने जीवन के हर एक क्रियाएं, हर एक कर्तव्य किस बेसिस पे कर रहे हैं, इसे देखना और समझना ज़रूरी है। मैंने सेल्फ कनेक्शन को एनालाइज किया, अपनी लाइफ से उसे कनेक्ट करके जो देखा, ऑब्जर्व किया, तो मैंने अपने लाइफ के पूरे हिस्से में कहीं से भी किसी भी एरिया में कभी भी सेल्फ कनेक्शन नहीं पाया था। जिन जिन भावनाओं को, जिन जिन इमोशंस को, जिन जिन फीलिंग्स को मैं यूँ समझती थी कि यह मेरा प्यार है, यह मेरी फीलिंग्स हैं, यह मेरी इच्छाएं हैं, वह सब कुछ आउटर सोर्स से आती थी। आउटर सोर्स मतलब क्या? किसी को खुश करना, किसी को अच्छा दिखाना, किसी के बारे में ज़्यादा सोचना। अगर मैंने कोई कपड़ा भी पहना है, अगर मुझे कोई कपड़ा भी खरीदना है या पहनना है, तो पहले सोच ये आती है कि सामने वाले पर्सन को कैसा दिखेगा, पॉजिटिव मैनर में भी और नेगेटिव मैनर में भी। पॉजिटिव मैनर में देखें तो हम किसी ग्रुप में जा रहे हैं, कुछ फ्रेंड्स के साथ जा रहे हैं, या आप अपने स्पाउस के साथ जा रहे हो, या आप अपने फैमिली में कहीं पे जा रहे हो, आप कपड़ा उस तरीके से चूज़ करोगे या उस तरीके से पहनेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट एक इमेजिनेशन आपकी चली जाएगी कि इस कपड़े में पहने हुए आप कैसे दिख रहे हो और लोग आपको कैसे एक्सेप्ट कर रहे हैं। कुछ क्रियाएँ होने से पहले ही आप विजुलाइज कर लेते हैं। अगर किसी फ्रेंड्स के साथ ग्रुप में कहीं घूमने जा रहे हो और कुछ कपड़े पैकिंग कर रहे हो आप, तो पहले इमेजिन कर लोगे या सोच लोगे कि इन कपड़ों में आप कैसे दिखेंगे, उनके सामने, उनके नज़रिए से आप कैसे दिखेंगे। इसी प्रकार से किसी वस्तु को खरीदना है, किसी चीज़ को खरीदना है, उस समय पे भी बाय डिफ़ॉल्ट उस चीज़ को पहनकर देखने से या लगा कर देखने से पहले एक इमेजिनेशन चली जाती है कि इसके साथ लोग आपको कैसे देखेंगे।
कुछ खाना बनाना है तो कोई भी डिश बनाने से पहले आपके मन में बाय डिफ़ॉल्ट एक इमेजिनेशन चली जाएगी कि इसको खाने के बाद लोग कैसा फील करेंगे या आपसे क्या कहेंगे, क्या लोग आपको स्वीकार करेंगे, आपको अप्रिशिएट करेंगे या फिर आपकी इस डिश को रिजेक्ट करेंगे। हर पहलू में देखिए आप, हर पहलू में देखिए, चाहे आप घर के लोगों की किसी की सेवा कर रहे हो, चाहे आप अपने माँ बाप से जुड़ रहे हो, चाहे आप अपने भाई बहनों के लिए कुछ कर रहे हो, चाहे अपने स्पाउस के लिए कुछ कर रहे हो या फिर अपने बच्चों के लिए कुछ कर रहे हो, किसी भी कंडीशन में, किसी भी रूप में आप किसी भी एक्शन को देखेंगे तो आप महसूस करेंगे कुछ चीज़ करने से पहले आपकी एक विजुअलाइजेशन चली जाती है जो आप एंड रिजल्ट को देख लेते हैं, और यह सारे एक्शन आपको महसूस होने शुरू हो जाएंगे कि आप सेल्फली कनेक्ट होकर नहीं लेते हैं, आप आउटकम का विचार करके लोगों के नज़रिए में आप कैसे लगेंगे, वो आपको कैसे देखेंगे, आपको कैसे स्वीकारेंगे, इसको विजुलाइज करने के बाद वो पर्टिकुलर एक्शन लेते हैं। जैसे कि एक सिंपल सा एग्जांपल दे दूं, एक इवनिंग है जहाँ पे आपको पार्टी में जाना है, आपको मन कर रहा है कि आप कुछ ड्रेसअप डिफरेंटली करें, लेकिन उस ड्रेस को करने से पहले आप दस बार सोच लेंगे कि उस ड्रेस में आप जा रहे हैं और लोग आपको कैसे देख रहे हैं, how people will जज you, how people will look at you, how people will accept you in this dress. यानी कि आप पहले खुद को अलग-अलग तरीके से जज कर लेंगे। कोई पर्टिकुलर हेयर स्टाइल आपको बनानी है, हेयर स्टाइल बनाने के समय भी आप चार बार सोचेंगे कि मैं इसमें कैसी दिखूंगी, लोग मुझे इसके लिए क्या कॉम्प्लीमेंट्स देंगे, क्या कमेंट देंगे या किस प्रकार से रिएक्ट करेंगे। अगर मेल पर्सनालिटीज़ होते हैं तो वो भी किस कोई भी काम करने से पहले, कोई भी प्रकार से खुद को रिप्रेजेंट करने से पहले या कोई एक्शन लेने से पहले दूसरों के बारे में सोच लेते हैं। और ये जो आउटकम दूसरों को सोचकर, उस आउटकम के बारे में सोचकर हम प्रेजेंट में कोई भी एक्शन लेते हैं, वह सेल्फ कनेक्शन के बिना ही लेते हैं। यहाँ पे हमारा खुद के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। हम छोटी से छोटी इवेंट को प्लान करते हैं, वहाँ पर भी हम सेल्फ से कनेक्ट नहीं हैं। हम छोटी से छोटी विश को भी अगर फुलफिल करना चाहें तो वो भी दूसरों के विचार से ही उसको पूरा करते हैं। हम लाइफ की कोई भी इवेंट्स अगर प्लान करना चाहते हैं, छोटे से छोटे एक्शन को लेना चाहते हैं, तो हम हर बार दूसरों का सोच के हम कर लेते हैं। और ये बहुत बारीकी से होता है, बहुत डीपर लेवल पे आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग आएगी। ऊपर ऊपर से देखेंगे तो आपको लगेगा मैं तो अपने मन की करती हूँ, मैं तो अपना जीवन अपने तरीके से जीती हूँ, मैं तो किसी के अंडर में हूँ नहीं, मैं तो अपनी फ्रीडम से जीवन जीती हूँ। नहीं, उस फ्रीडम के अंदर भी छोटे से एक्शन भले किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए ना हो या पर्टिकुलर ग्रुप के लिए ना हो, लेकिन overall action, how people will look at you, लोग क्या कहेंगे, लोग आपको कैसे देखेंगे, लोग आपसे कैसे जज करेंगे, कैसे बिहेव करेंगे, उसी के आधार पे आपके जीवन के सभी एक्शन बनते हैं। लाइक, like, एक छोटा सा एग्जाम्पल, अभी मैं ये वीडियो बना रही हूँ, इस वीडियो में मैं जिस प्रकार से बैठी हूँ, मैं जिस प्रकार से बोल रही हूँ, या मैंने जो कपड़े पहने हुए हैं, या मेरी जो एक्शन है, वॉट एवर, सौ बार इससे पहले सोच आ जाती है बाय डिफ़ॉल्ट कि मैं कैसी दिख रही हूँ, मैं कैसे बोल रही हूँ, मेरी आवाज़ कैसी लग रही है, आप क्या सोचेंगे, यानी कि मैं सेल्फली कनेक्टेड नहीं हूँ। सेल्फली कनेक्टेड होना मतलब मेरे खुद के सेल्फ एक्सप्रेशन में होना, चाहे मैं कैसी भी दिखूं, चाहे मैं कैसी भी लगूं, चाहे मैं कैसी भी रहूं, चाहे मैं कुछ भी करूं, but I am connecting with myself. मैं जो भी एक्सप्रेस करूं यह बेस्ट ही होगा। ये ओवर कॉन्फिडेंस या प्राइड की बात नहीं है, यह बिल्कुल भी ओवर कॉन्फिडेंस या प्राइड की बात नहीं है, यह बात है सेल्फ कनेक्शन की। यह सेल्फ कनेक्शन मुझे कॉन्फिडेंस देता है, यह सेल्फ कनेक्शन मुझे खुद की ग्राउंडिंग फील कराता है। सेल्फ कनेक्शन आपको हमेशा यूनिवर्स के सोर्स से कनेक्ट कराएगा और आपको ग्राउंडिंग फील कराएगा। और ये सेल्फ कनेक्शन इसलिए ज़रूरी है कि मैं इस समय अपने साथ जब कनेक्टेड हूँ तो मेरे शब्दों पे मेरा कंट्रोल है, मेरी फीलिंग्स पे मेरा कंट्रोल है, मेरे एक्शन पे मेरे कंट्रोल है, यानी कि मैं बहाव में नहीं हूँ, मैं किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं हूँ, मैं किसी के फ्लो में नहीं हूँ, किसी आउटकम के या रिजल्ट की चिंताओं में नहीं हूँ कि इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा, मैं कैसी दिखूंगी, क्या रिएक्शंस मिलेंगे, क्या एक्शंस होंगे। No, I am completely connected right now with myself. So whatever I am doing, उसके लिए मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूँ और I am happy with that. मेरे साथ जो भी हो रहा है या मैं जो भी कर रही हूँ उसके लिए मैं कंप्लीटली खुद के साथ कनेक्टेड हूँ। I am accepting myself, I am connecting with myself fully. So मैं ग्राउंडिंग फील करती हूँ और मैं जो भी बोलती हूँ उसमें बाय डिफ़ॉल्ट मेरा कॉन्फिडेंस झलकता है। तो कई मित्रों ने हमें सवाल पूछा था कि ये कॉन्फिडेंस कैसे लाना।
कई मित्रों का अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स भी थे कि आपकी वीडियोस में अच्छा कॉन्फिडेंस दिखाई देता है, हमको भी आपके जैसा कॉन्फिडेंस लाना है, आपने ये कॉन्फिडेंस कैसे पाया। तो एक टिप्स आप सभी के लिए यहाँ पे, ये कॉन्फिडेंस मैंने जो पाया है वो मेरे सेल्फ से कनेक्शन से, यानी कि मैंने खुद के साथ ऐसा नाता जुड़ा हुआ है कि सबसे पहला नाता मेरा खुद से, दूसरा मेरे रब से, उसके अलावा तीजा ना कोई। मैं खुद से इतनी कनेक्टेड हूँ, मेरे रब से इतनी कनेक्टेड हूँ, अब हम दोनों के बीच में तीसरा कोई नहीं आ सकता है। और ये कनेक्शन मुझे सोर्स से कनेक्ट कराता है और वही मुझे ग्राउंडिंग फील कराता है। और अब मैं माइंड, बॉडी एंड स्पिरिट तीनों लेवल से अलाइन फील करती हूँ। और जब मैं अलाइन हूँ उस समय पे मैं जो बोलती हूँ, मैं जो फील करती हूँ, मैं जो एक्शन या रिएक्शन मैं देती हूँ, उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ और ये कॉन्फिडेंस इसी वजह से आता है। सो, कई लोग जानना चाहते थे कि ये सेल्फ कॉन्फिडेंस ये कैसे पाया जाए, ये कॉन्फिडेंस कब आएगा? जब आपने खुद को देखा, जब आपने अपनी इच्छाओं को, अपनी जो विशेष हैं, डीप डिज़ायर्स हैं, उनको पहचाना, जब आपने खुद को जानना शुरू किया, मेरी अच्छाइयाँ क्या हैं, मेरी बुराइयाँ क्या हैं, मेरी कमजोरियाँ क्या हैं, मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी इच्छाएं क्या हैं। जब आपने एक्सप्रेस करना सीख लिया, अगर किसी के लिए प्यार आ रहा है तो खुल के एक्सप्रेस कर दो, बोल दो, कर लो, कॉन्फिडेंस रखो। बदले में हमें डर क्या होता है, सामने वाला आपको रिजेक्ट करेगा। अरे वो रिजेक्ट करे वो उसकी मैटर है, आपका काम है एक्सप्रेस करना। आपने वो फुल्ली कर लिया, आपने अपने इमोशंस को नहीं दबाया, आपने फुल्ली एक्सप्रेस कर दिया, आप यहाँ से फ्री हो गए, आप कॉन्फिडेंस फील करेंगे। लेकिन हम कॉन्फिडेंस क्यों फील नहीं करते हैं? क्योंकि हमें डर होता है कि कहीं से हमने किसी, किसी ने हमको रिजेक्ट कर दिया, कहीं किसी ने हमको जज कर लिया, कहीं किसी ने हमको हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट को हर्ट कर लिया। नो, अगर आपकी कोई फीलिंग आपको कुछ बता रही है, एक्सप्रेस it. अगर आपको कुछ खाने का मन कर रहा है, बिना सोचे बिना समझे जो करना है वो कर लीजिए। अगर आपको कुछ पाना है, अचीव करना है, कॉन्फिडेंस रखिए, यह आपकी इनर वॉइस है, उसे फॉलो करना शुरू करिए, उसे पाने की मेहनत करना शुरू करिए। यूनिवर्स चाहेगा तो वो चीज़ आप पा लेंगे, कॉन्फिडेंस नेक्स्ट लेवल पे स्किप हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और इसके अलावा कुछ और चीज़ जो मैंने समझी कॉन्फिडेंस के रिलेटेड, ये लो कॉन्फिडेंस मैंने तब तब पाया अपने जीवन में जब जब मैंने अपनी इच्छाओं को दबाया।
जब जब मैंने गिल्ट से अपनी विश को, अपनी इच्छाओं को, अपनी जो डीप डिजायर्स है उसको दबाया, मैंने खुद की आवाज़ नहीं सुनी। जब जब मुझे जो जो भी चाहिए था या मुझे जो कहना था या मुझे जो करना था वो मैंने फुल्ली एक्सप्रेस वे से नहीं किया, तब तक मेरा कॉन्फिडेंस लूज हुआ। और वो कॉन्फिडेंस लूज होने का reason, I am not good enough, how will I look like, मैं कैसी दिखूंगी, मैं कैसी लगूंगी, लोग मुझे क्या जज करेंगे, लोग मुझे कैसे देखेंगे, कितनी कितनी बातें। यानी कि गिल्ट का और कॉन्फिडेंस का, सेल्फ कनेक्शन का सीधा नाता है। कॉन्फिडेंस आप तभी लूज करेंगे जब आप सेल्फली कनेक्ट नहीं होंगे, और सेल्फली कनेक्ट तभी नहीं होंगे जब आप गिल्ट में होंगे। तो सबसे पहले मैंने एक वीडियो रखा है अपनी चैनल पे जो गिल्ट के बेस पर है। इसके बाद का ये सेकंड वीडियो है जो आपको स्टडी करना है, ये सेल्फ कनेक्शन पे है। ये सेल्फ कनेक्शन जब आप समझ जाएंगे, गिल्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, सेल्फ कनेक्शन को समझेंगे, तो कॉन्फिडेंस पे इसके बाद का मैं थर्ड एक वीडियो और बनाऊंगी। तो आप मेरे साथ इस प्रकार से बने रहेंगे। और दूसरा कि लाइव अभी हम नहीं आ पाएंगे, उस, उसके लिए दिल से मैं माफ़ी चाहती हूँ। आपके कोई भी प्रश्न है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर है, आप उसे फॉलो कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज छोड़ सकते हैं। कोई क्वेरीज हो तो इसी प्रकार से मैं आपके लिए वीडियो बना के अपलोड कर दूंगी। इसके अलावा लाइव आने का कोई और रूटीन या शेड्यूल चेक करते हैं, अदरवाइज अभी पॉसिबिलिटीज़ नहीं दिखाई दे रही है कि कोई पर्टिकुलर टाइम पे हम लाइव सेशन लें। दूसरा, मुझे आप सबसे ये डिस्कस करना है कि हमारा PAST-LIFE REGRESSION का ऑनलाइन TRAINING PROGRAM लॉन्च हो च-, हो चुका है। एक TRAINING PROGRAM हम सक्सेसफुली कंप्लीट कर रहे हैं। सो आगे के, आफ्टर दिवाली के TRAINING PROGRAMS और भी लॉन्च हो रहे हैं, जिनको भी PAST-LIFE REGRESSION online TRAINING PROGRAM में ज्वाइन करना है वो आप हमें व्हाट्सएप करके बता सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे कुछ वेबिनार्स और छोटे-छोटे TRAINING PROGRAMS भी हम लॉन्च कर रहे हैं। तो आप जो भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं उन सबका मैं वेलकम करती हूँ। आइए और अपने जीवन को बदलना शुरू करिए। हम सब एक साथ मिलकर काम कर सकते हैं। Thank you so much.